नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे समझेंगे आर्टिकल के बारे में। वैसे तो आर्टिकल के बारे में आप जानते होंगे, बट हमने इस वीडियो में आर्टिकल्स की बारीकियों को और आसानी से समझाने का प्रयास किया है। वीडियो के अंत में हमने पोस्ट ट्यूटोरियल्स टास्क भी रखा है, जो कि खास करके बच्चों के लिए काफ़ी ही उपयोगी है। तो वीडियो को अंत तक देखें और वीडियो को देखने के बाद बच्चों से इसका पुनर्अभ्यास जरूर कराएं। सो आइए शुरू करते हैं।
आर्टिकल्स का सॉफ्ट रिलेशन अल्फ़ाबेट के साथ में है। अगर हमें आर्टिकल्स को समझना है तो हमें अल्फ़ाबेट को भी समझना उतना ही ज़रूरी है। तो इस वीडियो में हम आर्टिकल्स को तो जानेंगे ही, आर्टिकल्स के साथ साथ हम अल्फ़ाबेट को भी समझने का प्रयास करेंगे। अगर हम अल्फ़ाबेट की बारीकियों को सही तरीके से समझ जाते हैं तो हमें आर्टिकल्स को समझने में ज़्यादा कठिनाई नहीं होगी। अल्फ़ाबेट की बात करें तो हम हिंदी में उसे वर्णमाला के नाम से जानते हैं। अगले स्लाइड में हम वर्णमाला के बारे में थोड़ा डिटेल से जानते हैं। हिंदी वर्जन के बाद हम फिर उसके नेक्स्ट टू नेक्स्ट स्लाइड में हम उसके इंग्लिश वर्जन मीन्स हम अल्फ़ाबेट के बारे में जानेंगे। तो अब हम बात करते हैं वर्णमाला की। तो वर्णमाला दो तरह के होते हैं, स्वर वर्णमाला और व्यंजन वर्णमाला। स्वर वर्णमाला अ, आ, इ, ई, उ, ऊ आते हैं, जिसमें अनुस्वर अंग और विसर्ग अ आते हैं। व्यंजन वर्णमाला क, ख, ग, घ यहाँ पे आप देख सकते हैं, हमने यहाँ पे दिखाए हैं। वर्णमाला में जो व्यंजन वर्ण होते हैं वो कुल 45 होते हैं। और जहाँ तक डेफिनेशन की बात है तो स्वर वर्णमाला जिन वर्णों का उच्चारण करते समय सांस, कंठ, तालु आदि स्थानों से बिना रुके हुए आवाज निकलती है उन्हें स्वर वर्ण कहा जाता है। आ, वहीं पे अगर व्यंजन वर्ण की बात करें तो जिन वर्णों का उच्चारण करते समय सांस, कंठ, तालु आदि स्थानों से रुक कर आवाज निकलती है उन्हें व्यंजन वर्ण कहा जाता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे हमने यहाँ पे एग्जाम्पल दिखाया है पुनः, तो इसमें दो अक्षर हैं पु और न। लेकिन अगर हम इसमें वर्णों की बात करें तो इसमें कुल पांच वर्ण हैं, प, उ, नु, अ और ह। आप इस तरीके से व्यंजन से बने हुए कोई भी शब्द को अगर आप लेते हैं और आप अगर उसको विच्छेद करते हैं, विच्छेद मतलब आप उन शब्दों को तोड़ करके अगर देखेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि इन शब्दों को बोलने के लिए, व्यंजन वर्ण से बने शब्द को बोलने के लिए हमें स्वर वर्ण की सहायता लेनी पड़ रही है। तो हम ऐसा भी कह सकते हैं व्यंजन वर्ण का डेफिनेशन कि लाइक व्यंजन वर्ण से बने किसी शब्द को बोलने के लिए हमें उसमें स्वर वर्णों की सहायता लेनी पड़ती है। तो ये वर्णमाला के बारे में हमने आपको बताया, उम्मीद है आपको समझ में आई होगी।
तो अब हम इंग्लिश वर्जन की बात करते हैं। इंग्लिश वर्जन अल्फ़ाबेट, अल्फ़ाबेट में कुल 26 लेटर्स होते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं ए से लेकर जेड तक हमने यहाँ पे डिस्प्ले किया है। जैसा आपने हिंदी वर्जन में देखा स्वर वर्णमाला और व्यंजन वर्णमाला, ठीक उसी तरीके से इंग्लिश वर्जन में हम उसे वाउल और कॉन्सोनेंट के नाम से जानते हैं। वाउल जनरली लोग इसे वॉवेल बोलते हैं, बट अगर राइट प्रोनाउंसिएशन अगर आप देखें इसका तो इसका वाउल होता है। हमने टॉप लेफ्ट कॉर्नर में हमने उसका एक्सपेंडेशन भी दिखाया है। तो उम्मीद है आपको ये अल्फ़ाबेट समझ में आई होगी। अब हम थोड़ा डिटेल वाउल और कंसोनेंट के बारे में अगले स्लाइड्स में जानते हैं। तो अब हम यहाँ पे चर्चा करेंगे वाउल्स की। आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने ए से लेकर जेड तक जो अल्फ़ाबेट के टोटल 26 लेटर्स होते हैं उसको हमने डिस्प्ले किया है, जिसमें से पाँच लेटर्स जो हैं ए ई आई ओ यू, इसको हमने रेड सर्कल में रखा है। तो ये जो पाँच लेटर्स जो रेड सर्कल में हैं ये सारे के सारे वाउल्स के नाम से जाने जाते हैं, मीन्स वाउल्स लेटर के नाम से जाने जाते हैं। बाकी जो बचे हुए लेटर्स हैं वो सारे के सारे कॉन्सोनेंट लेटर्स के अंतर्गत आते हैं। ओके, अब अगर हम यहाँ पे देखें तो हमने यहाँ पे एक आइडियलिस्टिक टंग पोजीशन रखा है एंड वो आइडियलिस्टिक टंग पोजीशंस में आप हमारा जो साउंड फ्लो है आप उसको यहाँ पे फील कर सकते हैं, आप उसको यहाँ पे देख सकते हैं इस चित्र के माध्यम से। तो जो हाईएस्ट पीक पॉइंट है वो पीक पॉइंट पे आप साउंड फ्लो देख सकते हैं। उस पीक पॉइंट पे जाने के बाद भी जो हमारा स्केलेटन है उसके दोनों पार्ट आपस में एक दूसरे से नहीं मिल रहे हैं। तो ये आइडियलिस्टिक टंग पोजीशंस जो है और ये जो स्केलेटन है ये हमें यहाँ पे मदद कर रही है वॉल्स एंड कॉन्सोनेंट के डेफिनेशन को और बारीकियों से आ, समझने के लिए। तो अब हम यहाँ पे क्विक समरी की बात करते हैं। तो अल्फ़ाबेट हिंदी में हम उसे वर्णमाला के नाम से जानते हैं। दो तरह के होते हैं, स्वर वर्णमाला और व्यंजन वर्णमाला। स्वर वर्णमाला में हमने जैसे यहाँ पे दिखाया है अ आ इ ई और डिटेल्स में हमने ऊपर पढ़ा है, और व्यंजन वर्णमाला में क ख ग घ च छ ज झ इत्यादि आते हैं। अगर हम इंग्लिश वर्जन की बात करें तो अल्फ़ाबेट कुल 26 लेटर्स होते हैं, जिसमें जो पाँच लेटर्स होते हैं वो वाउल्स होते हैं और बाकी जो लेटर्स होते हैं वो कंसोनेंट होते हैं। जो वाउल्स लेटर हैं उसको हमने यहाँ पे रेड सर्कल में डिस्प्ले किया है और बाकी जो रेड सर्कल में नहीं है वो सारे के सारे कंसोनेंट है। तो हम उम्मीद करते हैं आप अल्फ़ाबेट के बारे में समझ गए होंगे। अब हम शुरू करते हैं आर्टिकल्स को समझना। आर्टिकल्स क्या है, कितने तरह के होते हैं, उसकी बारीकियों को समझते हैं।
वीडियो देख रहे हैं बहुत सारे लोगों को इसमें मालूम होगा आर्टिकल्स जनरली उसमें तीन चीज़ें आती हैं, एन, अ एंड द. यहाँ पे मैं थोड़ा सा डिटेल में आपको बताना चाहूँगा। आर्टिकल को दो फॉर्म में बांटा गया है, the one is indefinite article and the second one is the definite article. Indefinite article में एन एंड अ आते हैं एंड डिफिनिट आर्टिकल्स में द आते हैं। नेक्स्ट स्लाइड में हम indefinite articles, use of an and a के बारे में थोड़ा डिटेल में जानते हैं। सो, हम यहाँ पे जानेंगे use of a and an के बारे में। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, हमने यहाँ पे लिखा है a and an is used before singular countable noun which are not specific. तो सबसे पहले हम ये समझते हैं सिंगुलर काउंटेबल नाउन क्या होता है और फिर उसके बाद समझेंगे स्पेसिफिक और नॉन स्पेसिफिक क्या है। तो सिंगुलर काउंटेबल नाउन वैसा व्यक्ति, स्थान, वैसा पदार्थ जिससे किसी एक व्यक्ति, वस्तु या स्थान का बोध हो रहा हो और जिसकी हम गिनती कर सकते हैं, वो सिंगुलर काउंटेबल नाउन में आए। विच आर नॉट स्पेसिफिक मतलब इसमें हम कोई ऐसे व्यक्ति या कोई ऐसे स्थान का नाम नहीं लाएँगे जो कि स्पेसिफिक हो। स्पेसिफिक अगर जैसे कि मैं आपको बताऊँ तो शहर, तो शहर में ये स्पष्ट नहीं हो रहा है कि कौन सा शहर है, तो ये नॉट नॉन स्पेसिफिक वर्ड्स हो गए। बट अगर हम आगरा की बात करते हैं, अगर हम दिल्ली की बात करते हैं, तो ये शहर स्पेसिफिक हो गया। तो आप इन जो फर्स्ट डेफिनेशन है आप उसको सही तरीके से समझे। हम ए एंड एन का प्रयोग वहाँ पे करेंगे जो कि सिंगुलर काउंटेबल नाउन वर्ड्स हो और जो कि स्पेसिफिक नहीं हो। आप नीचे कुछ एग्जांपल्स देख सकते हैं काउंटेबल नाउन और नॉन काउंटेबल नाउन के। इस कड़ी में अगर अगले डेफिनेशन की बात करें तो the word where vowel sounds appear where we will use an and the word where consonant sound appear where we will use a. तो हम अगले स्लाइड्स में हम समझते हैं ये वॉवल साउंड क्या होता है और कॉन्सोनेंट साउंड क्या होता है। अब हम यहाँ पे वॉवल और कॉन्सोनेंट साउंड के बारे में समझते हैं। हमने यहाँ पे दो एग्जाम्पल दिखाए हैं, एक एलिफेंट और दूसरा यूनिवर्सिटी। आप में से बहुतों को ऐसा लगता होगा कि यहाँ पे दोनों वर्ड्स के पहले एन लगेंगे, क्योंकि दोनों के जो पहले लेटर्स हैं वो ई और यू है, जो कि वॉवल्स लेटर्स के अंतर्गत आते हैं। तो समझते हैं यहाँ पे साउंड क्या है, वॉवल साउंड क्या है और कॉन्सोनेंट साउंड क्या है इन दो वर्ड्स के माध्यम से।
तो अभी आप इन दोनों वर्ड्स के आईपीए को देखें। आईपीए क्या होता है? IPA represent sounds most of which do not exist in English. मतलब आईपीए साउंड्स को दर्शाता है जो कि इंग्लिश वर्ड्स जब हम लिखते हैं तो उसमें वो चीज़ें निकल करके नहीं आती है। आप जैसे यहाँ पे एग्जांपल के तौर पे देख सकते हैं एलिफेंट, अगर इसका एक आईपीए देखें तो इट्स एलिफेंट, ओके। जो पहला लेटर है वो ई है और अगर आप स्वर वर्ण हिंदी वर्जन को देखें तो ए है। मतलब यहाँ पे दोनों केस में जो साउंड्स अपीयर हो रही है वो वाउल साउंड अपीयर हो रही है। वहीं अगर हम यूनिवर्सिटी की बात करें तो इंग्लिश में जो पहला साउंड अपीयर हो रहा है वो यू है, जो कि वॉवेल लेटर्स है। बट अगर आप इसका आईपीए देखें तो यूनिवर्सिटी यू या यहाँ पे आ रही है, जो कि कॉन्सोनेंट साउंड्स है। तो जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था कि जहाँ पे वॉवेल साउंड्स अपीयर होगी हम वहीं पे एन का प्रयोग करेंगे और बाकी जगह पे ए का प्रयोग होगा। तो आप समझ सकते हैं कि इन दो वर्ड्स के पीछे कहाँ पे एन लगेगा और कहाँ पे ए लगेगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने कहाँ पे एन का प्रयोग किया है और कहाँ पे हमने अ का प्रयोग किया है। तो प्रोनाउंसिएशन काफ़ी ही इंपॉर्टेंट है इस चीज़ को समझने के लिए कि किस वर्ड्स के पहले एन आएंगे और किस वर्ड्स के पहले ए आएंगे। अगर आपको प्रोनाउंसिएशन खोजने में दिक्कत हो रही हो तो आप डिक्शनरी का हेल्प ले सकते हैं या गूगल पे आप शब्दकोश डॉट कॉम पे जा करके भी आप किसी वर्ड्स का प्रोनाउंसिएशन को समझ सकते हैं कि उसका आईपीए क्या है। ओके, सो अगर आप ऊपर के स्लाइड को अच्छी तरीके से समझ गए हैं तो यहाँ पे हमने छः वर्ड्स दिए हैं, आप इनको ट्राई कीजिए और खुद कोशिश कीजिए कि इन वर्ड्स के पीछे ए आएंगे या एन आएंगे। हमने आपके सहूलियत के लिए हमने उसके आईपीए को भी नीचे लिखा है। ओके, अगर आपकी उत्तर गलत है तो आपको फिर से ऊपर के स्लाइड्स को समझने की ज़रूरत है। हमने यहाँ पे इसके उत्तर लिखे हैं, कहाँ पे ए आएंगे और कहाँ पे एन आएंगे। डिफिनिट आर्टिकल को जानने से पहले हम यहाँ पे थोड़ा सा क्लियरिफिकेशन आपको द और दी इसके बारे में देना चाहूँगा। हमने यहाँ पे दो एग्जाम्पल दिखाए हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं। लेफ्ट साइड में हमने गार्लिक को दिखाया है और राइट साइड में हमने एप्पल को दिखाया है। अगर गार्लिक के पहले लेटर को अगर आप गौर करें तो यहाँ पे जी है, अगर आप उसको देखेंगे तो उसका जो प्रोनाउंसिएशन आ रही है वो ग आ रही है। ठीक, अगर राइट साइड में अगर आप देखते हैं एप्पल तो जो पहला लेटर ए है और उसका प्रोनाउंसिएशन ए ही आपको आ रही है।
तो आप इन एग्जाम्पल से ये समझ सकते हैं कि द का प्रयोग हम कहाँ पे कर सकते हैं और दी का प्रयोग कहाँ पे कर सकते हैं। तो वैसा वर्ड्स जहाँ पे कंसोनेंट साउंड्स जो पहला लेटर है वहाँ पे जहाँ पे कंसोनेंट साउंड्स अपीयर हो रही हो वहाँ पे हम द का प्रयोग करेंगे, और जहाँ पे वाउल साउंड अपीयर हो रही हो वहाँ पे हम दी का प्रयोग करेंगे। एग्जाम्पल के तौर पे आप यहाँ पे देख सकते हैं, हमने यहाँ पे दिखाया है द गार्लिक और एप्पल, जहाँ पे पहला लेटर वाउल साउंड अपीयर हो रही है वहाँ पे हमने दिखाया है दी एप्पल। तो उम्मीद करता हूँ आपको द और दी इसके बीच का जो अंतर है वो समझ में आ गया होगा। तो अब हम यहाँ डिटेल में समझते हैं द और दी का प्रयोग कहाँ कहाँ पे किया जाता है। आपने ऊपर के स्लाइड में आपने देखा द हम कहाँ पे प्रोनाउंस करेंगे और दी हम कहाँ पे प्रोनाउंस करेंगे। तो जो सबसे पहला स्टेप है द और दी का यूज करने का, वो हम यहाँ पे कर सकते हैं। वी यूज द और the in front of all nouns, either it is singular, plural, countable, uncountable, to describe someone or something special. मतलब हम द और दी का प्रयोग हम कहीं भी कर सकते हैं, चाहे वो सिंगुलर वर्ड्स हो, चाहे वो प्लूरल वर्ड्स हो, चाहे वो काउंटेबल हो, चाहे वो अनकाउंटेबल हो। बट द वो वर्ड्स जो होनी चाहिए वो वर्ड्स uh, कुछ समथिंग स्पेशल और किसी खास व्यक्ति को दर्शा रहा हो, हम वहाँ पे द और दी का प्रयोग कर सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे आप यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे हमने यहाँ पे दिखाया है द मून. तो अगर हम देखें तो पृथ्वी पे एक ही मून है, तो ये it's it is describing here someone और समथिंग स्पेशल, तो हम यहाँ पे द मून इसको बोलेंगे। द इसलिए बोलेंगे क्योंकि मून जो पहला लेटर है वो एम है, और अगर आप इसका प्रोनाउंसिएशन देखेंगे तो म आता है जो कि कॉन्सोनेंट साउंड है, इसके लिए हम यहाँ पे द का प्रयोग करेंगे। यहाँ पे हमने डिफरेंट एग्जाम्पल दिखाए हैं, like the moon, the sun, the sea, the prime minister of India, the east, the west, the air. उम्मीद है आपको ये समझ में आई होगी। अब अगर हम आगे बात करें तो हम द और दी का प्रयोग हम वहाँ भी कर सकते हैं जहाँ पे स्पीकर्स और लिसनर दोनों उस वस्तु के बारे में या उस चीज के बारे में भली भांति जानते हो। We use the and the for a specific object that both the speakers and listeners know. अभी हमने यहाँ पे एग्जांपल दिखाया है, like can you give me the book which is on the table.
लाइक like, आप घर में दो लोग हैं और टेबल पे एक किताब रखी हुई है और जो स्पीकर्स है वो लिसनर्स को ये बोल रहा है कि क्या तुम मुझे वो किताब दे सकते हो जो कि टेबल पे पड़ी है। तो यहाँ पे स्थिति ऐसी है जो कि ऑब्जेक्ट के बारे में स्पीकर्स और लिसनर दोनों भली भांति परिचित है, तो हम यहाँ पे द का प्रयोग कर सकते हैं। अगर हम दूसरा एग्जाम्पल देखें तो like can you please answer the phone. Like आप एक कमरे में हैं, आप बैठे हुए हैं और एक आपके साथ कोई दूसरा व्यक्ति बैठा हुआ है और, और उसी समय फ़ोन बजती है, तो आप उनको ऐसा बोल सकते हैं can you please answer the phone, because इस केस में आप मतलब बोलने वाले और दूसरे जो कि सुनने वाले हैं वो दोनों भली भांति परिचित है कि यहाँ पे जो एक फ़ोन रखी हुई है वही बज रही है और मुझे उसी का आंसर देना है। अब अगर हम आगे बात करें तो हम द और दी का प्रयोग हम आ, वैसे जगह को डिनोट्स करने के लिए भी कर सकते हैं जहाँ पे लोगों का कॉमन एक्सपीरियंस होता हो। Like example the park, the newspaper, the market, the bus stand, इस तरीके से हम बोल सकते हैं। यहाँ पे हमने कुछ एग्जांपल्स दिखाए हैं, जैसे I met an interesting man at the park yesterday. Means park वही है जहाँ पे सभी लोग आते जाते हैं और पार्क से मीन्स अगर हम एक पार्क की बात करते हैं तो वहाँ पे बहुत सारे लोग आते हैं और उनको एक कॉमन एक्सपीरियंस उस जगह से मिलता है। तो हम आ, ऐसे वर्ड्स के पहले भी हम द का और दी का प्रयोग कर सकते हैं। नेक्स्ट एग्जांपल हमने यहाँ पे दिखाया है like have you read the newspaper today morning. Like हम और आप बात कर रहे हो और हम एक यहाँ पे एक वस, एक वस्तु लिए लाइक न्यूज़पेपर, तो हम लाइक फ्रिक्वेंटली हम अपने कलीग से, हम अपने दोस्त से हम बात कर रहे हैं और हमने उनसे पूछा कि क्या आपने आज का न्यूज़पेपर पढ़ा। तो ये यहाँ पे ये मैटर नहीं करता है कि आपने न्यूज़पेपर में आ, क्या पढ़ा और न्यूज़पेपर कौन सी थी। और यहाँ पे सिंपल जो कॉमन चीज़ है वो है न्यूज़पेपर। क्या आपने आज का न्यूज़पेपर पढ़ा? हो सकता है कि वो न्यूज़पेपर वो अगला व्यक्ति बोले कि हाँ हमने आज का न्यूज़पेपर पढ़ा, उसके बाद आपकी कुछ इंटरेस्टिंग बातें हो किसी खास टॉपिक को लेकर के। बट यहाँ पे एक कॉमन चीज़ और एक कॉमन एक्सपीरियंस न्यूज़पेपर जो है वो सभी लोगों को देता है। तो यहाँ पे आप द और दी का प्रयोग कर सकते हैं लाइक इस तरह के वर्ड्स के लिए। तो have you read the newspaper today morning. तो उम्मीद करता हूँ आपको ये चीज़ समझ में आई होगी। आगे अगर हम बात करें तो द और दी का प्रयोग हम एक्सप्रेशन को इंडिकेट करने के लिए भी कर सकते हैं। Like I hate early wake up in the morning, my kid love swimming in the holiday. तो uh, हमने यहाँ पे एक्सप्रेशन को एक्सप्रेस किया है, जो हमारे इंडिकेट किया है लाइक मैं सुबह जल्दी उठने से नफ़रत करता हूँ मतलब पसंद नहीं करता हूँ। और हमारे जो बच्चे हैं my kid they are love swimming in the holiday तो यहाँ पे एक्सप्रेशन क्या है? लाइक I am अगर हम पहले एग्जांपल में देखें तो हेट जो है वो एक्सप्रेशन को डिनोट्स कर रहा है। और अगर हम दूसरे एग्जांपल में देखें तो स्विमिंग जो है यहाँ पे एक्सप्रेशन को इंडिकेट कर रहा है। तो हम यहाँ भी जो है द और दी का प्रयोग करते हैं। हम द और दी का प्रयोग सुपरलेटिव फॉर्म्स के लिए भी करते हैं। लाइक सुपरलेटिव फॉर्म्स जैसे the tallest, the best, the longest, इस तरह के जो वर्ड्स होते हैं हम वहाँ पे द और दी का प्रयोग करते हैं। यहाँ पे हमने दो एग्जांपल दिखाए हैं like Mister Ranjit Disale is the best teacher I have ever meet. The second example हमने यहाँ पे दिखाया है like Vatican City is the smallest country in the world. So यहाँ पे the best teacher, the smallest, ये सारे के सारे सुपरलेटिव फॉर्म्स हैं। तो हम सुपरलेटिव फॉर्म्स अगर उस तरह के वर्ड्स अगर कहीं पे आते हैं, उस तरह के सेंटेंस कहीं पे बनते हैं, तो हम उस जगह पे भी द और दी का प्रयोग करते हैं। अगर हम आगे बात करें तो हम द और दी का प्रयोग हम वहाँ भी कर सकते हैं जहाँ पे जिस वाक्य में लाइक एडजेक्टिव फॉर्म्स आ रहे हो। जैसे कि हमने यहाँ पे एग्जांपल पे दिखाया है, Lord Ram is the seventh avatar of God Vishnu. तो यहाँ पे ऊपर भी हमने कुछ एग्जांपल दिखाया है like the first, the fourth, the seventh, the following, the last. इस तरीके से अगर कोई वाक्य अगर बनते हैं जहाँ पे इस तरह के वर्ड्स का यूज हो रहा हो, हम वहाँ पे द और दी का प्रयोग करेंगे। दूसरा एग्जाम्पल हमने यहाँ पे दिखाया है like Bahadur Shah two the last Mughal emperor of India. तो मतलब वैसे जगह पे हम द और दी का प्रयोग कर सकते हैं जहाँ पे हम आ, किसी व्यक्ति की विशेषता को बता रहे हो। ओके, जैसे हमने यहाँ पे दिखाया आपको कि जो भगवान राम थे वो भगवान विष्णु के सातवें अवतार थे। तो यहाँ पे हम भगवान राम की एक विशेषता को बता रहे हैं, तो इसके लिए यहाँ पे क्या आया, द सेवेंथ अवतार। ठीक उसी तरीके से Bahadur Shah Zafar the last Mughal emperor, तो इसके लिए यहाँ पे द का प्रयोग लाया गया। वहीं अगर हम आगे बात करें तो द और दी का प्रयोग हम इंस्ट्रूमेंट्स के पीछे भी लगाते हैं, जैसे म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स कोई हो गए या इंजीनियरिंग इंस्ट्रूमेंट्स हो गए। और अगर साइंस इन्वेंशंस अगर कुछ है तो हम उस तरह के जो ऑब्जेक्ट्स रहेंगे उसके पीछे भी हम द और दी का प्रयोग करेंगे। जैसा कि हमने यहाँ पे एग्जांपल पे आपको दिखाया है, the dial caliper use to take measurement of linear object. Romina plays the guitar. The radio was invented by G Marconi.
कुछ यूनिक प्लेसेस के नाम के पहले, नदियों के नाम के पहले, पहाड़ों के नाम के पहले, डेजर्ट्स के नाम के पहले, बड़े-बड़े होटल्स के नाम के पहले, थिएटर्स के नाम के पहले एंड म्यूजियम्स और इस तरह की जो एक्सेप्शनल चीज़ें हो उसके पीछे हम द और दी का प्रयोग करते हैं। आप यहाँ पे एग्जांपल पे देख सकते हैं, जैसा हमने यहाँ पे लिखा है the United States of America, the Ganga river, the Himalayas, the hotel Taj, the IMAX theatre, the Ayodhya museum. The और दी के बारे में हमने आपको पहले के ही स्लाइड्स में बताया है कहाँ पे हमें द प्रोनाउंस करना है और कहाँ पे हमें दी प्रोनाउंस करना है। तो हम उम्मीद करते हैं कि आप आर्टिकल को सही तरीके से समझे होंगे। अब प्रैक्टिस की बारी है। हमने यहाँ पे कुछ प्रश्न दिए हैं, आप उन प्रश्नों को सही तरीके से समझें और आप उसको एक्सरसाइज करें। हालांकि इस स्लाइड्स के अंत में हमने उसके आंसर्स भी प्रोवाइड किए हैं, बट आप पहले प्रश्नों को सॉल्व करें। सॉल्व करने के बाद आप उसका मिलान हमारे आंसर शीट के साथ करें और अपनी कॉम्पिटेंसी खुद चेक करें। हम उम्मीद करते हैं आपको ये आर्टिकल्स की जो वीडियो ट्यूटोरियल है वो पसंद आई होगी।
तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ आपने सारे प्रश्नों का हल निकाल लिया होगा। यहाँ पे आंसर शीट दी हुई है, ऊपर दिए गए सारे प्रश्नों का आप यहाँ पे क्रॉस चेक करें, क्रॉस वेरीफाई करें आपने कितने प्रश्नों का सही उत्तर दिया है। सो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये ट्यूटोरियल पसंद आई होगी आर्टिकल्स के ऊपर। तो वीडियो को देखें, दूसरों को भी दिखाएं और जानकारी बढ़ाएं। ओके, फॉर टाइम बीइंग नमस्ते, thank you for watching, will see you soon in next video. Bye bye.